Hello everyone, welcome back. तो आज हमारा जो टॉपिक है वह क्वेश्चन वर्ड से प्रारंभ होने वाले जो हमारे सेंटेंस होते हैं उन सेंटेंसों का अनुवाद हम पढ़ेंगे। अक्सर ऐसे सेंटेंस में हमको क्वेश्चन वर्ड कंफ्यूजन क्रिएट कर देते हैं कि कहाँ पे कौन सा क्वेश्चन वर्ड प्रयोग किया जाता है। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। जैसे दिया है कि आपने किसे बुलाया, तो सबसे पहले हमको तो क्वेश्चन वर्ड लिखना होता है, उसके पहले हमको यह सेंटेंस देखना है कि किस टेंस में है। तो यह पास्ट इंडिफिनिट है। आपने किसे बुलाया, तो बुलाने वाला यहाँ देखिए सब्जेक्ट दिया है, यानी आपने बुलाया, तो आपने बुलाया तो किसे बुलाया, मतलब जिसको बुला रहे हैं वह ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट नहीं है, ऑब्जेक्ट है, क्योंकि बुलाने का काम तो आप किए हैं, यानी सब्जेक्ट भी है, उसके बाद वर्ब भी है। अब किसको बुलाए, तो जो ऑब्जेक्ट होना चाहिए उस ऑब्जेक्ट को ही आप बुलाए और उसी को हम क्वेश्चन के रूप में कर रहे हैं। तो जो हमारा हु होता है वह सब्जेक्टिव केस होता है, हु का ऑब्जेक्टिव केस हुम होता है, और जो पॉजिटिव केस होता है वह हुज होता है। इसका ध्यान देना है कि who subjective case, whom objective case और हुज पॉजिटिव केस, यानी अधिकार कारक होता है। तो अब किसे बुलाया मतलब क्या है कि यह ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव केस है उसको लिखना है, तो ये हो गया हुम। अब यहाँ सब्जेक्ट दिया है तो इसलिए सब्जेक्ट के पहले हमको सहायक क्रिया का प्रयोग करना है ताकि वह टेंस का बोध कराए। तो पास्ट इंडिफिनिट में सहायक क्रिया के रूप में हमको डिड लगाना है, तो यहाँ लगा देंगे डिड. उसके बाद सब्जेक्ट लिखना होता है, तो सब्जेक्ट है आपने, यानी यू. उसके बाद वर्ब लिखना है तो बुलाना, तो बुलाना की अंग्रेजी होती है कॉल। तो पास्ट इंडिफिनिट में चूंकि डिड लग चुका है इसलिए जो उसका फॉर्म होगा वह फर्स्ट फॉर्म लगेगा, तो इसलिए यहाँ लिखेंगे कॉल, क्वेश्चन मार्क। आपने किसे बुलाया, तो हुम डिड यू कॉल, आपने किसे बुलाया। उसी प्रकार अगला दिया है कि वह किससे मिला, फिर यहाँ देखते हैं वह मिला, तो मिला तो है लेकिन किससे, मतलब फिर यानी ऑब्जेक्ट नहीं है, उसी ऑब्जेक्ट के बारे में दिया है, सब्जेक्ट है यानी वह मिला है, तो किससे मिला है, उसी ऑब्जेक्ट का हमको मेंशन करना है। तो फिर यहाँ जो ऑब्जेक्टिव केस है वही लिखेंगे, तो यहाँ लिखेंगे हुम।
अब टेंस में आते हैं तो मिला है, प्रेजेंट परफेक्ट है, तो अब सब्जेक्ट देखते हैं वह है, तो इसलिए यहाँ सिंगुलर नंबर है तो उसके लिए हैज़, फिर सब्जेक्ट लिखेंगे तो सब्जेक्ट हो गया ही। अब मिला है तो जैसे ही प्रेजेंट परफेक्ट होता है, प्रेजेंट परफेक्ट में हमेशा जो वर्ब होता है वह थर्ड फॉर्म में लिख, लिखा जाता है। तो मिलना की अंग्रेजी होती है मीट, तो हमको थर्ड फॉर्म लिखना है, तो ये हो गया met. Whom has he met, वह किससे मिला। फिर अगला सेंटेंस है कि वह कि, किसको बुला रहा है, यानी किसे हो गया, किससे हो गया, किसको, वह किसको बुला रहा है, मतलब वह बुला रहा है, लेकिन आगे दिया है किसको, तो फिर यानी ऑब्जेक्ट नहीं है, उसी ऑब्जेक्ट को बुला रहा है और उसी से क्वेश्चन किया गया, तो यहाँ हो गया होम, ये हो गया होम। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में है और सब्जेक्ट वह है, तो इसलिए सिंगुलर नंबर है, तो इसलिए इज लग जाएगा, और जो सब्जेक्ट है उसके बाद सब्जेक्ट का प्रयोग करेंगे ही, और उसके बाद जो वर्ब है उसमें आईएनजी जोड़ देते हैं, ये हो गया calling. Whom is he calling, वह किसको बुला रहा है। तो यानी किसको के लिए किसे, किस, किससे और किसको, तीनों के लिए यहाँ पे हुम का प्रयोग। तो आसानी से हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सा सब्जेक्टिव केस है, कौन सा ऑब्जेक्टिव। तो ऑब्जेक्टिव तो समझ में आया, यानी सब्जेक्ट है, वर्ब दिया है और उसी ऑब्जेक्ट के बारे में पूछा जा रहा है, तो उसी के लिए क्वेश्चन किया गया है, तो यानी उसके लिए हमको हुम का प्रयोग करना है। अब अगला सेंटेंस देखते हैं, मैं किसी को, मैं किसी को देखा हूँ, मैं किसी को देखा हूँ। यहाँ क्वेश्चन नहीं किया जा रहा है, ध्यान दीजिए। मैं किसी को देखा हूँ यानी मैंने देखा है या मैं देखा हूँ किसी को, तो अब ये नहीं दे रहा है किसको मैं देखा हूँ, मैंने किसी को देखा है, यहाँ ध्यान देना है। तो यहाँ है प्रेजेंट परफेक्ट, क्योंकि देखा हूँ, देखने का काम समाप्त हो चुका है, तो प्रेजेंट परफेक्ट, तो यह असर्टिव सेंटेंस में है, इसलिए आई और यहाँ हो जाएगा हैव, ये हो गया आई हैव. उसके बाद देखा हूँ, तो यहाँ वर्ब थर्ड फॉर्म सीन, देखा हूँ। अब किसको देखा हूँ, तो दे रहा है किसी को, तो ऑब्जेक्ट की जगह, लेकिन यहाँ क्वेश्चन तो किया नहीं जा रहा है कि हम हुम का प्रयोग करेंगे, तो किसी को देखा हूँ मतलब समवन या समबडी, तो ये हो गया समवन या समबडी, दोनों में से कोई हम लिख सकते हैं कि I have seen someone, I have seen somebody, मैंने किसी को देखा है। अगला देखते हैं कि हम दिल्ली में रहे हैं, तो यहाँ देखिए रहा है, रही है, रहे हैं। जनरली यह कहा जाता है कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है, ध्यान देना है, सेंटेंस पढ़िए कि हम दिल्ली में रहे हैं, रहे हैं मतलब रहने का काम समाप्त हो चुका है, यानी हम दिल्ली में रह चुके हैं, इसका सेंस ये है। लेकिन कंफ्यूजन करने के लिए दिया गया है कि हम दिल्ली में रहे हैं, रहा रही करके दिया जा रहा है, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट के रूल से बनना है कि हम दिल्ली में रह चुके हैं, तो ये हो गया कि वी और ये हो जाएगा हैव, और यहाँ रहे हैं, रहे हैं मतलब रहना, तो यहाँ हो जाएगा लिव और थर्ड फॉर्म लगा देना है कि वी हैव लिव्ड, हम रह चुके हैं। कहाँ रह चुके हैं? दिल्ली में, तो ये हो जाएगा इन दिल्ली। तो we have lived in Delhi कि हम दिल्ली में रह चुके हैं। अब यहाँ ध्यान देना है कि कभी-कभी हम यह भी कह सकते हैं कि वी हैव, अब यहाँ जो लिव होता है उसका जो फॉर्म हम बीन में भी लगा सकते हैं, यानी बी होता है तो बी के लिए हम बीन का प्रयोग कर सकते हैं कि we have been in Delhi. तो खैर लिव का ही प्रयोग करे रहना है तो लिव के ही प्रयोग में देख देते हैं, जो बी है उसको बाद में देखेंगे। अब दिया है कि वह किसी से नहीं मिला, फिर यहाँ ध्यान देना है वह किसी से नहीं मिला, तो यानी वह नहीं मिला लेकिन किसी से, तो क्वेश्चन नहीं दिया है कि वह किससे नहीं मिला, क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा, वो बताया है कि वह किसी से नहीं मिला। यह असर्टिव सेंटेंस में है तो फिर यहाँ लिखेंगे ही पास्ट में है तो इसलिए उसका जो रूल है तो यहाँ हो जाएगा डिड नॉट. क्रिया है मिलना तो यहाँ हो जाएगा meet, he did not meet, क्योंकि डिड लगते ही क्रिया जो होता है फर्स्ट फॉर्म लग जाएगा। अब किसी से नहीं तो यहाँ लिखेंगे एनीबडी, ये हो गया he did not meet anybody. एक तरह से हम इसको और भी बना सकते हैं। अब यहाँ ऐसे लिख सकते हैं कि ही, अगर हम इसको अफर्मेटिव सेंटेंस में अगर प्रयोग करना चाहते हैं तो मेट, लेकिन फिर आगे हम नेगेटिव करेंगे तो इसके लिए जो नेगेटिव हो जाएगा तो ही मेट और यहाँ हो जाएगा N O N E none, he met none या ही मेट नोबडी, वह किसी से नहीं मिला, ऐसे कर सकते हैं। तो दोनों रूल सही है, दोनों तरह से हम इसको लगा सकते हैं। फिर अगला सेंटेंस है कि तुम क्यों गलती किए हो, क्यों क्वेश्चन कर रहा है तो वाई लिख दिया गया। अब हमको टेंस देखना है तो किए हो प्रेजेंट परफेक्ट, तो present perfect you plural number में है इसलिए हैव का प्रयोग करना है और यहाँ सब्जेक्ट हो गया यू, कि तुम क्यों गलती किए हो तो वाई हैव यू. अब यहाँ ध्यान देना है तो गलती करने का अंग्रेजी मिस्टेक भी होता है, तो नाउन के रूप में भी अगर प्रयोग करेंगे तब तो हमको अलग से वर्ब लगाना पड़ेगा। अगर हम इसी को प्रयोग कर देते हैं, सॉरी ए मिस्टेक को अगर हम वर्ब के रूप में प्रयोग करते हैं तो उसका फर्स्ट फॉर्म होता है मिस्टेक, सेकेंड फॉर्म होता है मिस्टूक और थर्ड फॉर्म होता है मिस्टेकन। तो यहाँ मिस्टेकन किया जा सकता है, अन्यथा अगर हम मिस्टेक को नाउन के रूप में लिखते हैं तो अलग से हमको वर्ब का प्रयोग करना होगा। तो वाई हैव यू, अब यहाँ करना पड़ेगा मेक का थर्ड फॉर्म मेड, अब यहाँ लिखना पड़ेगा अ मिस्टेक।
ये हो गया मिस्टेक और question mark. Why have you made a mistake, कि तुम क्यों गलती किए हो, ये हो सकता है। अगला कि वह तुम्हें कितनी कलमें दिया, कितनी कलमें, तो प्रश्न पूछने का जो हमारा काम कर रहा है वह शब्द है कितनी। तो लेकिन कितनी के बाद आया है हमारा एक नाउन कलमें, तो अगर कितनी के बाद आने वाला जो वर्ड है अगर वह काउंटेबल नाउन होता है तब तो how many, अगर अनकाउंटेबल होता है तो how much का प्रयोग करते हैं। तो कलम काउंटेबल है इसलिए हम कितना की जो अंग्रेजी है वह how many का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ हो जाएगा how many, ये हो गया how many, और इसके तुरंत बाद वह नाउन लग जाएगा तो how many pens. Past indefinite है तुरंत यहाँ डिड लग जाएगा। उसके बाद करता है वह, तो ही क्रिया फर्स्ट फॉर्म आ जाएगा, तो देना तो गिव, और उसके बाद ऑब्जेक्ट क्या है तुम्हें, तो तुम्हें की अंग्रेजी यू का ऑब्जेक्टिव केस यू होता है तो यू लिख देंगे कि how many pens did he give you, कि वह तुम्हें कितनी कलम दिया। उसी प्रकार दिया है कि तुम उसे कितने पैसे दिए, कितने पैसे, तो आप कहेंगे कि जो पैसे होते वह काउंटेबल है, तो काउंटेबल नहीं होता है क्योंकि पैसे की अंग्रेजी मनी होता है। तो मनी जो शब्द है जो अंग्रेजी में, तो मनी का प्लूरल नंबर मनीज नहीं होता है, इसलिए यह अनकाउंटेबल में है, तो इसके लिए हम how much का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ हो जाएगा how much, ये हो गया how much, और यह नाउन तुरंत लग जाएगा how much money. अब हो प्रेजेंट परफेक्ट में है तो अब सब्जेक्ट हमारा यू है, तो फिर यहाँ हैव लगाएंगे और यू हो जाएगा। वर्ब थर्ड फॉर्म देना तो गिवन, और फिर है उसे, तो उसे के लिए यहाँ हम हिम लगा देंगे और क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। How much money have you given him, कि तुम उसे कितने पैसे दिए हो। फिर उसी प्रकार अगला सेंटेंस है कि वह किसके साथ यात्रा किया, यानी वह यात्रा किया, तो ध्यान देना है सब्जेक्ट भी है, उसके बाद वर्ब भी है, तो यानी उसके बाद ऑब्जेक्ट नहीं है। तो यहाँ किसके साथ, तो यहाँ किसके की अंग्रेजी यहाँ लिखेंगे होम, ये हो गया होम। अब यहाँ दिया है पास्ट में, तो यहाँ डिड लगा देंगे। उसके बाद सब्जेक्ट है वह यानी ही, तो यानी वह किसके साथ यात्रा किया, होम did he. उसके बाद जो वर्ब है यात्रा करना, तो ट्रैवल, ये हो गया। लेकिन उसके बाद आया है साथ, तो अगर हमको साथ की अंग्रेजी लगाना है तो अंत में भी लिख सकते हैं, लेकिन जनरली क्या करते हैं हिंदी के सेंटेंस में जिस भी वर्ड के बाद अगर प्रीपोजिशन आता है अंग्रेजी में उसके पहले हम उस प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं। तो बेहतर यही होगा कि होम के पहले हम इसको लगाएं। तो यहाँ हो जाएगा कि विद और ये हो जाएगा होम और ये हो जाएगा डिड, सब्जेक्ट है वह तो ही, और उसके बाद हो जाएगा ट्रैवल और क्वेश्चन मार्क। अंत में भी लगा सकते थे, वह भी सही है, लेकिन बेहतर यही है कि with whom did he travel, कि वह किसके साथ यात्रा किया। उसी प्रकार अगला सेंटेंस है कि तुम किसके भाई के साथ रुके। अब यहाँ तुम रुके, लेकिन यहाँ दिया है किसके भाई के साथ। अब किसके के साथ यहाँ नाउन आया है, तो जैसे ही किसी के साथ अगर नाउन आ जाता है तो वह पजेशन, अधिकार बता रहा है और वह एडजेक्टिव होता है। तो जो यह किसके आया है यह एडजेक्टिव का कार्य कर रहा है। तो फिर यहाँ पहले साथ आ गया है तो पहले हम विद का प्रयोग कर देते हैं, ये हो गया। अब यहाँ किसके के लिए अधिकार जैसे जता रहा है तो यह जो हुज है डब्ल्यू एच ओ एस ए, तो उस हुज का प्रयोग करना है क्योंकि अधिकार बता रहा है। किसका भाई, मेरा भाई, तुम्हारा भाई, तो यह अधिकार है, तो यहाँ पजेसिव केस प्रयोग होगा, तो इसलिए विद हुज, ये हो गया हुज, और इसके साथ जो नाउन आया है वह लग जाएगा, ये हो गया ब्रदर। उसके बाद टेंस में जाते हैं तो टेंस है पास्ट इंडिफिनिट, तो यहाँ तुरंत डिड लग जाएगा। उसके बाद जो सब वो सॉरी उसके बाद जो सब्जेक्ट है तुम है, तो यहाँ लिख देंगे तुम यानी यू, और उसके बाद वर्ब है रुकना, तो रुकना की अंग्रेजी स्टॉप या स्टे, तो यहाँ हो जाएगा बेहतर है stay. With whose brother did you stay, तुम किसके भाई के साथ रुके। तो यहाँ होम अगर करते हैं तो वह गलत होगा क्योंकि अधिकार जब बता रहा है तो वह पजेसिव केस है, तो हुज का प्रयोग करेंगे। With whose brother did you stay. अगला सेंटेंस देखते हैं, उसको किसने दंडित किया। उसको किसने दंडित किया। अब ध्यान देना है सब्जेक्ट नहीं है, उसको यानी जिसको दंडित किया गया है, तो यानी यह ऑब्जेक्ट है। किसने दंडित किया, अब जिसने दंडित किया उसी के बारे में पूछा जा रहा है, यानी वही सब्जेक्ट है। तो किसने दंडित किया, यह जो दंडित किया यही सब्जेक्ट है। तो यहाँ जो सब्जेक्टिव केस है, तो यह जो हु है यही सब्जेक्टिव केस है, तो यहाँ हु का प्रयोग करेंगे, तो यह होगा हु तो यही सब्जेक्ट हो गया। अब चूंकि पास्ट इंडेफिनिट में है तो अब यहाँ डिड अगर लगाएंगे इसकी, इसके बाद हमको सब्जेक्ट लगाना होता, तो सब्जेक्ट चूंकि यही है तो इसलिए सब्जेक्ट के तुरंत बाद हमको वर्ब सेकेंड फॉर्म, अगर नेगेटिव होता तब तो डिड नॉट, अन्यथा यहीं पे वर्ब सेकेंड फॉर्म में लगेगा। तो यानी दंडित करना, तो यहाँ हो जाएगा पनिश, और सेकेंड फॉर्म लगाना है तो पनिश्ड, ये हो गया। तो हु पनिश्ड, किसने दंडित किया। अब यहाँ उसको, उसको मतलब ही, तो ही का जो ऑब्जेक्टिव केस है हिम, यानी हु पनिश्ड हिम, उसको किसने दंडित किया। फिर उसी प्रकार अगला सेंटेंस है कि तुम आगरा से कब लौटे। तो यहाँ प्रश्न पूछने वाला जो शब्द है वह कब है, तो कब के अंग्रेजी लिख देंगे वेन। अब यहाँ सब्जेक्ट है तुम, लौटे है पास्ट में है, तो हमको सब्जेक्ट के बाद, सब्जेक्ट के पहले सहायक क्रिया लगाना होगा टेंस के अनुसार, तो डिड हो गया। अब तुम है तो यू, और वर्ब है लौटना, तो लौटना का होगा रिटर्न या कम बैक, और उसके बाद दिया है आगरा से, तो अब डिड लगा तो क्रिया फर्स्ट फॉर्म, और उसके बाद आगरा से, तो चूंकि से प्रीपोजिशन है फिर आगरा, तो पहले प्रीपोजिशन फिर उस नाउन को लिखेंगे, तो यहाँ लिखेंगे फ्रॉम और ये हो जाएगा आगरा और क्वेश्चन मार्क। तो इस प्रकार हम छोटी-छोटी जो हमारे जानकारियाँ हैं, यूज हैं, अगर उसको हम प्रॉपर वे में उसको प्रयोग करेंगे, उसका ध्यान रखेंगे, तो निश्चित रूप से किसी प्रकार की कोई भी मिस्टेक नहीं होगी। तो आशा करते हैं वीडियो आपको समझ में आया होगा। यदि समझ में आया होगा तो निश्चित रूप से लाइक करें, शेयर करें, और यदि अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें। फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।